अस्सलामुअलैकुम, welcome to apna teacher dot com. I am your teacher of physics and chemistry and my name is Asad Ullah. पहले ही तो ये बता दूं कि यार हमारे चैनल से आपको हंड्रेड परसेंट सारे के सारे चैप्टर से रिलेटेड किसी भी टॉपिक की वीडियो फ्री मिलेगी, ठीक है। तो ये गुड न्यूज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। और आज हम बात करने वाले एग्जैक्टली अपने physics के सेक्शन में पहली वीडियो के साथ मैं हाजिर हूँ, जिसमें हम बात करेंगे paper pattern के एतबार से कि first year physics का paper pattern क्या होता है। यानी हमने एग्ज़ाम जो साल के एंड में हम एग्ज़ाम में बैठेंगे तो हमें आइडिया होना चाहिए कि हमने हमारे पास paper pattern किस एतबार से बनता है, यानी कितने सवाल सेक्शन ए में है, कितने सेक्शन बी में और कितने सेक्शन सी में होते हैं और कितना टाइम फ्रेम होता है और हमने इन सारे सेक्शंस को कितना स्मार्टली अटेंड करना है। ठीक है जी, चलिए बात करते हैं। पहले तो ये बता दूं कि physics का पेपर टोटल हंड्रेड मार्क्स का होगा, ठीक है, जिसमें जो आपका थ्योरी का पेपर होगा जो आपने अटैम्प्ट करना है वो 85 मार्क्स का होगा, ठीक है। 15 मार्क्स प्रैक्टिकल्स के होंगे, ठीक है, जो एग्जैक्टली आपके कॉलेज वाले आपसे लेंगे, एक्सटर्नली भी आ सकते हैं, एक्सटर्नल आ सकते हैं जो आपसे आपसे लेंगे। बाज़ औक़ात कॉलेज वाले इंटरनल भी अरेंज कर लेते हैं या इंटरनल में से किसी एक से बात करके वो भी आपके प्रैक्टिकल दे लेते हैं, ठीक है। चलिए हम यहाँ पर बात कर लेते हैं जो असल अपने मुद्दे पर, वो ये है कि पेपर जो है आपका 85 मार्क्स का बनने वाला है, उसके अंदर दो पेपर के पार्ट होंगे, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन कितना टाइम लिखा हुआ है, टाइम अलाउड ट्वेंटी मिनट्स, यानी पेपर के स्टार्ट में ही, स्टार्ट के पहले ट्वेंटी मिनट्स में पेपर आप लोगों के हाथ में थमा दिया जाएगा और बीस मिनट आपको दिए जाएंगे। इस बीस मिनट के अंदर इस सेक्शन नंबर वन में आपके पास एक ही सेक्शन होगा, जिस सेक्शन का नाम होगा सेक्शन ए, और ये सेक्शन एमसीक्यूज पे बेस करेगा। साथ ही साथ इस सेक्शन के अंदर टोटल हमारे पास सेवनटीन एमसीक्यूज होंगे, हर एमसीक्यूज का एक मार्क्स होगा, तो उस एतबार से हमारे पास सेवनटीन एमसीक्यूज के जो टोटल मार्क्स बनेंगे वो कितने होंगे, सेवनटीन। चलिए अब बात करते हैं paper number two. After twenty minutes के बाद आ, वो पेपर आपके हाथों से दोबारा ले लिया जाएगा और फिर आपको छोड़ दिया जाएगा एक बड़े मैदान पर, जिसमें हम अटैम्प्ट करेंगे paper number two. Paper number two के अंदर आपने सेक्शन बी का अटैम्प्ट करना है और सेक्शन सी अटैम्प्ट करना है। पहले बात कर लेते हैं सेक्शन बी के एतबार से। अब हमारे पास एग्जैक्टली ये तो हमें आइडिया है तीन घंटे का पेपर है, तीन घंटे में से बीस मिनट अगर आप निकाल लेते हैं तो पहले कैलकुलेट कर लेते हैं कि टाइम हमारे पास टोटल कितना है जिसमें हमने पेपर टू अटैम्प्ट करना है, जिसमें सेक्शन बी और सेक्शन सी दोनों ही मौजूद हैं। चलिए टाइम की बात कर लेते हैं, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है two hours and forty minutes. Exactly तीन घंटों में से अगर बीस मिनट निकाल लोगे तो पीछे हमारे पास रिमेनिंग टाइम जो बचता है वो दो घंटे और चालीस मिनट का है। दो घंटे चालीस मिनट के एतबार का मतलब ये हुआ कि एक घंटे का मतलब साठ मिनट, दो घंटे का मतलब एक सौ बीस और फोर्टी मिनट्स उसमें ऐड कर दें तो ये आपका वन सिक्सटी मिनट्स के अंदर आपने पेपर नंबर टू अटैम्प्ट करना है, जिसमें सेक्शन बी और सेक्शन सी होगा। चलिए अब सेक्शन बी के अंदर दो सेक्शन है, जिसकी मैं बार बार ये बात दोहराता रहा हूँ कि सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन बी में बेसिकली क्या है, आपके पास शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं, ठीक है। एग्जाम में एग्जैक्टली जो पेपर बनकर आएगा उसमें जस्ट लिखा होगा शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स। ये आप लोगों को वाज़े तौर पे क्लियर करने के लिए बता रहा हूँ कि ये शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स का जो पार्ट है उसमें न्यूमेरिकल्स भी दिए जाते हैं जो कि मैक्सिमम क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। This section consist of 15 questions. Section B के अंदर टोटल हमारे पास 15 क्वेश्चंस होंगे, out of which 10 are numerical problems. समझ रहे हैं बात को? 15 क्वेश्चंस जो दिए जा रहे हैं उसमें से 10 क्वेश्चंस तो न्यूमेरिकल के हैं, ठीक है। बाकी रिमेनिंग जो पांच क्वेश्चंस आपके पास बचते हैं वो थ्योरेटिकल पार्ट आता है जिसके अंदर डेरिवेशंस आती हैं और बाज़ औक़ात जो सवाल बनकर आते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको ये बात समझा देता हूँ, किसी भी चैप्टर की अगर बात करें, state and explain, state and derive the relation, तो स्टेट का मतलब छोटी सी स्टेटमेंट आपने देनी है, थ्योरी का सिर्फ इतना ही सी पार्ट है। उसके बाद क्या है, डेरिवेशन आपने अटैम्प्ट करनी है। तो बाकी के पांच क्वेश्चन के अंदर आपने डेरिवेशन अटैम्प्ट करनी है, ठीक है। अच्छा, ईच क्वेश्चन कैरी फोर मार्क्स, यानी हर एक पार्ट जो होगा सेक्शन बी के फिफ्टीन क्वेश्चन में से एक एक पार्ट जो होगा वो फोर मार्क्स का होगा। आपने टोटल टेन क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, तो फोर टेन ज़ा फोर्टी, यानी टोटल मार्क्स जो होगा इस सेक्शन के वो होंगे फोर्टी मार्क्स। अब हम बात करते हैं सेक्शन सी, यानी सेक्शन सी में डिटेल्ड क्वेश्चन आंसर्स का पार्ट होगा जो हमने अटैम्प्ट करना है। एक और बात जो कि बहुत अहम है वो ये है कि ये सेक्शन बेसिकली कंसिस्ट करता है तीन क्वेश्चंस, ठीक है, यानी थ्री क्वेश्चंस हमें दिए जाते हैं जिसमें से each question have two parts. बात समझिएगा, यानी अगर question number three, four and five, ये तो होगा तीन सवाल जिसके लिए कहा गया, ठीक है। हर क्वेश्चन के दो पार्ट्स हैं, यानी ए और बी, ए और बी, ठीक है। तो इस, इसका मतलब ये हुआ कि टोटल हमें अटेम्प्ट कितने कर रहे हैं, दो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं, यानी चार पार्ट्स अटेम्प्ट कर रहे हैं, ठीक है, यानी चार क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं या फिर चार पार्ट्स अटेम्प्ट कर रहे हैं। और हर एक पार्ट, यानी हर एक पार्ट जो होगा, ईच क्वेश्चन कैरी फोर्टीन मार्क्स, एक सवाल के फोर्टीन मार्क्स हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री के फोर्टीन मार्क्स हैं, क्वेश्चन नंबर फोर के फोर्टीन मार्क्स हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से जो एक पार्ट होगा उसके कितने मार्क्स हो जाएंगे, सेवन मार्क्स, ठीक है। तो फोर पार्ट हमें अटेम्प्ट करना है, सेवन सेवन सेवन, तो उस हिसाब से हमारे टोटल मार्क्स कितने बनेंगे, ट्वेंटी एट। तो चलिए स्टूडेंट, paper pattern के एतबार से तो आप लोगों को मुकम्मल तौर पे इस बात की याद दहानी हो जानी चाहिए कि जो बातें हम करके आ चुके हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट थी और उसी एतबार से आप लोगों ने पेपर की प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं चैप्टर की डिस्ट्रीब्यूशन पे कि कितने चैप्टर हमारे सिलेबस में हैं और इसमें से कौन सा चैप्टर किस सेक्शन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यानी उसको आपने मद्देनज़र रखते हुए अपनी तैयारी को मुकम्मल करना है। तो पहले बात कर लेते हैं chapter number one, the scope of physics. हर दफ़ा हर अगर बात की जाए physics, केमिस्ट्री या किसी भी आप जो है सब्जेक्ट को उठा लो, उसका पहला चैप्टर इंट्रोडक्शन का होता है। इसी तरह the scope of physics, ठीक है। दूसरा chapter scalars and vector, third chapter motion, motion in two dimension, chapter 4, chapter 5 torque, angular momentum and equilibrium, chapter 6 gravitation, chapter 7 work, power and energy, chapter 8 wave motion and sound, chapter 9 nature of light, chapter 10 geometrical optics. ये तो थे वो चैप्टर जिनके जो ओवरऑल हमारे सिलेबस में शामिल हैं, 10 चैप्टर्स टोटल, और उनके नाम के साथ मैंने आप लोगों को ये बात बता दी। लेकिन अब जो अहम बात है आप लोगों के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि सेक्शन बी, सेक्शन सी और कौन कौन से चैप्टर बेसिकली हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे सेक्शन बी के लिए और सेक्शन सी के लिए, जो आ, हमने एग्जाम अटैम्प्ट करना है बोर्ड के उसी एतबार से। तो यहाँ पर मैं लिखवा देता हूँ सेक्शन बी। सेक्शन बी के अंदर मैंने बताया था कि 15 क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें से हमें 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं, और 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने तो होते हैं लेकिन साथ साथ 10 न्यूमेरिकल्स ही होते हैं, ठीक है। और 5 जो पार्ट आते हैं वो थ्योरी थ्योरी के होते हैं और डेरिवेशन के एतबार से होते हैं, ठीक है। तो इट्स अप टू यू कि आप न्यूमेरिकल अटेम्प्ट करना चाहते हो, दैट इज़ वेरी गुड, क्योंकि कैलकुलेशन पार्ट होता है, उसमें मिस्टेक अगर नहीं भी हो तो, मतलब कहने का मकसद ये है कि अगर उसमें किसी तरह की कैलीग्राफी, कोई शोशा किसी किस्म का हमें ज़रूरत नहीं होती किसी चीज़ की, लेकिन वर्ड टू वर्ड न्यूमेरिकल का डेटा एक्सट्रैक्ट किया प्रॉपर इंटेलिजेंट वे से, अगर आप उस न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हो तो आपको मुकम्मल तौर पे मार्क्स मिल जाते हैं। तो बेहतर मैं ये सजेशन दूंगा न्यूमेरिकल ज़्यादा से ज़्यादा अटैम्प्ट कीजिएगा। और अब हमने सेक्शन बी के वो चैप्टर्स मैंने यहाँ पर मेंशन करने हैं कौन से चैप्टर हमने सेक्शन बी के लिए रखने, यानी किन चैप्टर्स की हमने तैयारी करनी है सेक्शन बी के लिए। तो सेक्शन बी में जो चैप्टर्स शामिल हैं वो आपका है chapter number two, chapter number two, ठीक है, इसको ज़रा वाज़ेह तौर पे कर लेते हैं, चैप्टर 2, ठीक है, chapter 3, chapter 4, chapter 6, chapter 8, chapter 9 and chapter 10। Count कर लें, 1 2 3 4 5 6 7, यानी आउट ऑफ 10 चैप्टर में से सिर्फ 7 चैप्टर आपने करने हैं जो आपका सेक्शन बी कवर करेगा, जिसमें डेरिवेशन, जिसमें थ्योरी का पार्ट और जिसमें न्यूमेरिकल, टोटली सभी इन्हीं चैप्टर्स में से आएंगे। तो इसकी आप लोगों ने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। तो ये हमारे पास टोटल 7 चैप्टर्स हैं, 7 चैप्टर्स, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर ज़रा सेक्शन सी की, कि सेक्शन सी में से सेक्शन सी को अटैम्प्ट करने के लिए स्मार्टली हमने कौन से चैप्टर को आ, कौन से चैप्टर्स फॉलो करने हैं, कौन से चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है सेक्शन सी को अटैम्प्ट करने के लिए। तो सेक्शन सी के लिए हमारे पास चैप्टर जो है वो चैप्टर 2 है, चैप्टर 3 है, चैप्टर 8 है, chapter 9 and chapter number 10। Count कर ले, 1 2 3 4 एंड 5, यानी 5 chapter, that's enough for section C. यानी अगर आप सेक्शन सी बहुत अच्छे से अटैम्प्ट करना चाहते हैं तो ये हमारे पास 5 चैप्टर्स होंगे। तो मुझे एक बात बताएं, कौन से चैप्टर सिमिलर हैं? Chapter 2 यहाँ भी है, यहाँ भी है, Chapter 3 यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, Chapter 8 भी यहाँ पर है और यहाँ पर भी है, Chapter 9 भी है और Chapter 9, Chapter 10, Chapter 10। इसका मतलब सेक्शन सी के लिए आपने अलग से तैयारी नहीं करनी, जो चैप्टर आपने सेक्शन बी के लिए कर लिया दैट्स इनफ, जिसमें से आपका सेक्शन सी भी निकल आएगा और सेक्शन बी भी निकल आएगा, ठीक है, जो कि बहुत अहम था, ये बता दूं मैं आपको। दूसरी एक और बात कि सेक्शन सी में जो हमारे पास सवालों का आ, सवाल मैं आपको बताया था, 3 क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, और हर क्वेश्चन के 2 पार्ट्स होते हैं, तो इस हिसाब से 6 पार्ट्स होते हैं और उसमें से आपने 2 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, यानी 4 पार्ट्स अटेम्प्ट करने होते हैं। वो 4 पार्ट्स का पेयर कैसे बनता है, यानी कौन से 2 चैप्टर में, यानी पहला सवाल जो आया क्वेश्चन नंबर 3, उसके जो 2 पार्ट्स होंगे वो कौन कौन से चैप्टर लेंगे, वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3 है, ठीक है, और उसके 2 पार्ट्स हैं, part A and part B, तो पार्ट ए जो है वो आपका चैप्टर नंबर 3 और चैप्टर 10, ठीक है, ये दोनों चैप्टर एक साथ पेयर में आते हैं। साथ ही साथ क्वेश्चन नंबर 4 का पार्ट ए और पार्ट बी, इसके कौन से चैप्टर ऐसे हैं जो कि जो पेयर में आते हैं, वो Chapter 8 है और चैप्टर नंबर 10, ठीक है। याद रखिएगा Chapter 3 के साथ Chapter 10 पेयर में आएगा, Chapter 8 के साथ Chapter 10 का सवाल जो है वो पेयर में आएगा। तो इस हिसाब से आपके 4 पार्ट्स यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक भरपूर अंदाज के साथ फुली तौर पे एनर्जी के साथ हम चैप्टर physics का आगाज़ करेंगे, Chapter 1 का। इंशाल्लाह अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफ़िज़।